আমার মায়েরা যারা বলছে
गाइस अभी जो आप लोग Setup देख रहे हैं, ये Setup आपका Ahuja का होने वाला है और ये बिल्कुल ही नया Setup है Ahuja का। और इस Setup को एक भाई ने परचेस किया है, कितने में लिया है मैं आपको आगे चल के बताने वाला हूँ। वो भी रियल प्राइस है जो कि भाई का लिया हुआ है और जो एरिया है वो भी आपको बताऊंगा। और आप लोग अगर इस तरह Ahuja का न्यू Setup लेंगे तो कितना आपको प्राइस पड़ जाएगा। अभी टाइम में जो कि भाई ने बिल्कुल ही नया खरीदा है, तो मैं आप सबको वही प्राइस बताने वाला हूँ जो भाई ने बताया और भाई का लिखा हुआ है प्राइस आपको दिखाने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं भाई ने क्या क्या सामान खरीदा है इस Setup में और इस Setup में आपको क्या क्या सामान देखने को मिलेगा। तो चलिए मैं आपको एक एक करके दिखाना चाहूंगा और उसका प्राइस भी आपको बताऊंगा। तो भाई ने सबसे पहले Ahuja का न्यू बेस लिया है जो कि सिंगल बेस है, swx1010, जो कि बिल्कुल ही न्यू बेस है, जो कि आप लोग जानते होंगे। तो ये दो पीस भाई ने लिया है और उसके ऊपर जो कि आप लोग टॉप देख सकते हैं, ये टॉप का Ahuja का SRX 510 जो मॉडल आता है वही टॉप है जो कि दो पीस। और इसके लिए जो कि भाई ने एम्पलीफायर अलग दो एम्पलीफायर यूज कर रहा है। सबसे पहले एम्पलीफायर आप लोग देख सकते हैं Ahuja का LXA 4500, जो कि आप लोग जानते हो कि इस एम्पलीफायर को। और ये भी एम्पलीफायर आपका बिल्कुल नया है, मतलब सारा सामान भाई ने बिल्कुल ही नया खरीदा है। और जस्ट ऊपर में आप लोग देख सकते हैं स्ट्रेंजर का PBT 701 और इस एम्पलीफायर को बाकी में आप लोग जानते होंगे। और उसके ऊपर में एक मिक्सर जो कि आप लोग देख सकते हैं। और इस Setup को चलाने के लिए भाई ने एक स्टेबलाइजर लिया है जो कि डाची ब्रांड का 10 केवी का, जो कि आप लोग देख सकते हैं स्टेबलाइजर। और ये काफी बढ़िया क्वालिटी स्टेबलाइजर होता है, आप भी ले सकते हैं। तो भाई ने ये टोटल सामान खरीदा है जो कि बिल्कुल नया है। चलिए आप जान लेते हैं इन सभी सामान का प्राइस कितना पड़ा है भाई को और एक एक सामान का प्राइस जान लेते हैं। तो चलिए देखिए आपको प्राइस दोनों मिल जाता है जो कि भाई ने खुद कहा कि कितना सामान का कितना प्राइस पड़ा है। तो आप लोग देख सकते हैं Ahuja का LX 45 एम्पलीफायर की प्राइस तिरपन हजार रुपया पड़ा है भाई को। और Ahuja का न्यू बेस swx1010 जो बेस है उसका प्राइस तिरसठ हजार रुपया पड़ा है भाई को। तो एक बेस लगभग आपका इकतीस हजार पाँच सौ रुपया पड़ा है। और उसके नीचे आप लोग देख सकते हैं स्ट्रेंजर का PBT 701, इसका प्राइस अठारह हजार रुपया पड़ा है। और मैं सभी भाइयों को कहता हूं कि अठारह हजार से ले उन्नीस हजार या फिर बीस हजार लास्ट सभी एरिया में मिल जाता है। तो भाई को लगभग ठीक प्राइस मिला है इस एम्पलीफायर का। और SRX 510 जो कि टॉप है, इसका प्राइस आपका अड़तीस हजार आप लोग देख सकते हैं। इसका भी प्राइस ठीक ठाक भाई को पड़ा है, मतलब अच्छा रेंज में मिल गया है भाई को ये दो टॉप। तो ये आपका दो टॉप के प्राइस है जो कि अड़तीस हजार। और उसके नीचे आप लोग देख सकते हैं डाची का दस के बी का प्राइस बाईस हजार रुपया पड़ा है। और मैं इसे लगभग बता भी चुका हूं जो कि अगर मैनुअली आप लोग बनाएंगे तो अठारह हजार से बीस हजार, अगर ब्रांडेड लेने जाएंगे तो बाईस हजार पच्चीस हजार इस तरह आपको प्राइस पड़ ही जाता है।
और उसके नीचे आप लोग देख सकते हैं स्टूडियो मास्टर का मिक्सर है जो कि ओ आर बी चार सौ दो एस सी इस तरह इसका मॉडल नंबर है। ये वाला मिक्सर जो कि आप लोग देख सकते हैं, इसका प्राइस आठ हज़ार रुपया पड़ा है भाई को। और इस मिक्सर के प्राइस ठीक है और इस मिक्सर में काफ़ी अच्छा फंक्शन आपको देखने को मिल जाएगा। तो इस रेंज में काफ़ी बढ़िया मिक्सर है, आप इसे ले सकते हैं। और चलिए अब जान लेते हैं इस Setup को किसने लिया है और कौन से एरिया से लिया है। चलिए वो भी आप सबको बताना चाहूँगा। अगर आप लोग नज़दीकी है तो आप लोग भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं कॉन्टैक्ट नंबर दे दूंगा, आप लोग डिस्क्रिप्शन में चेक कर लीजिएगा या फिर आप लोग देखने को मिल जाएगा स्क्रीन में, आप लोग भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर नज़दीक है तो आप लोग बुकिंग करने जा सकते हैं। और Ahuja का Setup है, आपको फुल क्वालिटी आपको साउंड सुनने को मिलेगा। तो चलिए एड्रेस देखते हैं। तो आप लोग देख सकते हैं भाई का एड्रेस इस प्रकार से है। तो अगर आप लोग इस एड्रेस के नज़दीकी है तो आप लोग भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं बुकिंग के लिए। तो चलिए मैं फाइनल में सारा कुछ इस वीडियो में बता दिया हूँ, लेकिन एक चीज़ आप सबको बताना चाहूँगा। देखिए जितना भी प्राइस आप सबको देखने को मिला है, ये प्राइस भाई के एरिया का है। अगर आप लोग अपने एरिया से लेने जाएंगे तो कुछ आपको प्राइस में अंतर देखने को मिल सकता है, सेम प्राइस कहीं पर नहीं मिलता है। जैसे आप लोग जानते होंगे अलग अलग एरिया में अलग अलग प्राइस होते।